Hello दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप binance के अंदर क्रिप्टो करेंसी सेलिंग कर सकते हैं P2P की मदद से। पिछली वीडियो में हमने देखा था बाइंग कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर मैंने लिंक दे दी है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जैसे ये आइकन है, मैं दोबारा एक बार आपको बता देता हूँ। सेलिंग करने के लिए यहाँ पर आप जाएंगे, सेटिंग्स में जाएंगे और यहाँ पर पेमेंट मेथड पे सेलेक्ट करेंगे, पेमेंट मेथड देखेंगे P2P। तो यहाँ पर आपको एक पेमेंट मेथड देखने को मिलेगा जो भी आपने लिंक कर रखा होगा। आप चाहें तो चार पाँच भी लिंक कर सकते हैं। तो उसी के ऊपर सेलिंग करते टाइम भी उसी जो आपने पेमेंट मेथड यहाँ पर ले दे रखा है ना, यूपीआई आईडी वगैरह, उसी के ऊपर आपके फंड्स आ जाएंगे, ठीक है। तो आपको जाके चेक कर लेना है कि ये जो यूपीआई आईडी जैसे मैंने यहाँ दे रखी है ना, ये वर्किंग है या नहीं प्रॉपरली, नहीं तो आपके फंड्स अटक जाएंगे, आपको बाद में प्रॉब्लम हो सकती है। इसी के ऊपर फंड्स आने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास देखिए, या तो आप चाहें तो सेलिंग कर सकते हैं डायरेक्ट P2P से, नहीं तो आप यहाँ पर कोई क्रिप्टो जैसे आपके पास है पोर्टफोलियो में मैं जाके दिखाऊं तो मेरे पास यहाँ पर USDT और इथेरियम दोनों हैं। अब जैसे मैं चाहता हूँ इथेरियम को भी USDT बना लेना, ठीक है। जैसे इसको मैं मतलब कन्वर्ट कर सकता हूँ, कन्वर्ट पे सिंपली क्लिक करके और यहाँ पर इथेरियम से USDT बन जाएंगे ये मेरे। जैसे मैं मैक्सिमम ही यहाँ पर क्लिक कर दूँ तो मेरे 25 USDT मेरे को मिल जाएंगे, क्योंकि मेरे पास उतने के इथेरियम हैं यहाँ पर, ठीक है। तो आप चाहें तो ट्रेड पे जैसे मैं क्लिक करूँ और यहाँ पर कन्फर्म पे क्लिक कर दूँ तो ये देखिए मेरे सारे के सारे टेथर बन चुके हैं, वो सारे के सारे जो इथेरियम वगैरह थे सब मिला के, ठीक है। तो अब मैं इसे यहाँ पर सेल कर सकता हूँ। जैसे पोर्टफोलियो में मैं जाऊँ और यहाँ पर चाहे तो binance लाइट से कर सकता हूँ मैं, नहीं तो ये जो binance प्रो वाला ऑप्शन है इस पर जाकर भी मैं सेलिंग कर सकता हूँ। जैसे ये ऐड फंड और P2P trading, उसके बाद बाय और सेल, ये जो है ना इसमें सेल पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर मुझे सेलर्स मिल जाएंगे जो मेरे कितने कितने प्राइस पे USDT खरीदने के लिए तैयार हैं। लेकिन इनकी एक लिमिट होती है कि लिमिट आपको मिनिमम हज़ार की तो करनी पड़ेगी, दो हज़ार, यहाँ पर ये तो ये तो दो लाख रुपए कह रहा है, दो लाख रुपए, यहाँ पर अस्सी हज़ार, निन्यानवे, एक लाख। तो ये आप अगर लिमिट वगैरह नहीं करना चाहते तो फिर सिंपली आपको यहाँ पर binance लाइट में जाकर ही P2P करनी पड़ेगी, नहीं तो वहाँ पर अगर आप उतने की करना चाहते हैं तो आप उनसे भी कर सकते हैं। सेलर जेन्युइन होना चाहिए, एक बार उसकी प्रोफाइल वगैरह देख के ही आपको करना है, ठीक है। तो मैं पोर्टफोलियो में यहाँ पर जाता हूँ, USDT में जाता हूँ, टेक आउट का ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है, सेल क्रिप्टो मुझे दिख जाएगा, सेल पे क्लिक कर देना है सिंपली। और जितनी भी मेरे पास USDT है, मान लेते हैं मैं फिफ्टी परसेंट ही चाह रहा हूँ सेल करना, ठीक है, तो मैंने फिफ्टी सेलेक्ट कर लिया। रिसीव अमाउंट और यूपीआई से मैं मंगाऊंगा, क्योंकि मैंने यूपीआई ही सिर्फ ऐड कर रखी है, यहाँ पर कुछ भी नया ऐड नहीं कर रखा दूसरा, उसी यूपीआई आईडी पे। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि जाके चेक कर लीजिएगा कि आपकी वो यूपीआई आईडी वर्किंग है या नहीं जो आपने ऐड कर रखी है binance में। फिर मैं सिंपली यहाँ पर कंफर्म पे सिंपली क्लिक कर दूंगा। उसके बाद मुझे यहाँ पर ये सेलर देखिए मिल चुका है, प्लेस ऑर्डर पे मैं क्लिक कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर चैट पे ऑलरेडी इन्होंने लिख रखा है कुछ, देखते हैं जाके पढ़ लेते हैं क्या लिख रखा है। Hello I am online, please send mobile number. अगर पेमेंट
करने लेट हो जाता है तो कॉन्टैक्ट मी, अच्छा फ़ोन नंबर भी दे रखा अपना, बाय कर सकते हैं, बस कॉल करो।
तो ये इनका कहना है कि बाइंग सेलिंग कर सकते हैं, कॉल वॉल करो, तो मुझे कॉल वॉल पे तो नहीं जाना। मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप भी किसी के साथ कॉल वॉल पे ना जाइए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कर दिया है, मैं इसको अपना मैसेज भेज देता हूँ।
Please send me the funds, the amount so I can release the funds.
इसको मैं सेंड कर दिया है, मैंने मैसेज इसको भेज दिया है। तो ये जैसे ही मेरे को पैसे भेज दें, जो मेरी यूपीआई आईडी मैंने दे रखी है उसी पे ही मेरे पैसे आएंगे यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर चौदह जो USDT है मेरी वो सेंड कर दूँगा। और यहाँ पर आप एक चीज़ और देख सकते हैं, इस आइकन पे क्लिक करके यहाँ पर ये फ़ीस भी लगती है, ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट की करंट फ़ीस चल रही है, ये binance में लगती है, ठीक है। Zero point zero one U S D T के आसपास कुछ फ़ीस लग रही है, ठीक है। तो अब देखते हैं, थोड़ा इंतज़ार करते हैं कि ये बंदा पेमेंट भेज दे मुझे, मतलब पैसे भेज दे, तो मैं इसको यहाँ पर अपनी क्रिप्टो भेज दूँ। इसी तरीके से यहाँ पर binance के अंदर ये देखिए पेमेंट रिसीव, तो मैं चेक कर लेता हूँ एक बार मेरे पास पैसे आ गए हैं या नहीं आ गए हैं। आपको भी हमेशा, उस बंदे ने तो वहाँ से वेरीफाई पे क्लिक कर दिया कि पेमेंट सेंड हो गई है, मैंने कर दी है, लेकिन आपको भी यहाँ पर जाकर पेमेंट रिसीव्ड पे क्लिक करने से पहले आपको चेक करना है कि आपके पास पैसे आ गए हैं या नहीं आए हैं। तो मैं चेक कर लेता हूँ एक बार अपने पास। तो मैं पेमेंट रिसीव पे यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, उसके बाद I have verified, और फिर यहाँ पर दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करके मेरे पास पैसे आ ही चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये वेरीफाइंग पास की वगैरह मांग रहा है, मैं इसको कट कर देता हूँ। पास की मेरे पास है नहीं अभी फ़िलहाल, हो सकता है आपके पास ना हो। My pass key are not available, तो ईमेल और ऑथेंटिकेटर ऐप पे मुझे आके ओटीपी डालना पड़ेगा, तो वो मैं डाल देता हूँ, सिंपल सी बात है। ऑथेंटिकेटर मैंने क्योंकि लिंक कर रखा है तो मुझे डालना तो पड़ेगा ही। तो ऑथेंटिकेटर ऐप का तो मैंने डाल दिया, ईमेल का ओटीपी भी डाल देता हूँ। तो ये ओटीपी डालने के बाद ये सब सेट हो गया और यहाँ पर मेरे पैसे चले गए। पॉजिटिव दे देता हूँ मैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और बंदे को मेरा ऑर्डर कंप्लीट हो गया, चौदह USDT मेरी सेल हो गई और मेरे बैंक अकाउंट में जो अमाउंट है वो भी मेरे पास पहुँच चुका है। मैं रिफ़्रेश कर लेता हूँ तो वो अमाउंट मेरा गया, ठीक है। P2P ऑर्डर यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर binance के अंदर क्रिप्टो करेंसी सेलिंग कर सकता हूँ P2P की मदद से। और मैंने आपको बताया शुरुआत में ही कन्वर्ट करने का ऑप्शन के बारे में भी, जैसे यहाँ पर टेथर है तो मैं इसे यहाँ पर कन्वर्ट करके टेथर से कोई दूसरी भी क्रिप्टो करेंसी बना सकता हूँ। जैसे चाहूँ तो BNB टोकन ही बना सकता हूँ, मैक्स करके और ट्रेड कर दूंगा तो ज़ीरो फीस के ऊपर टेथर सारी USD जो BNB है वो बन जाएंगी मेरी, ठीक है। तो ये है पूरा का पूरा प्रोसीजर। पिछली वीडियो में मैंने आपको क्रिप्टो बाय करके दिखाया था, उस वीडियो की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। इस वीडियो में मैंने आपको सेल करके दिखा दिया, ठीक है। कोई भी आपका सवाल है binance के अंदर P2P से क्रिप्टो बाइंग या सेलिंग को लेकर, तो आप ज़रूर उसे पूछ सकते हैं कमेंट में। बाकी हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और मैं मिलता हूं आपसे binance से रिलेटेड बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो इस वीडियो में।